मुझा शेला ग्या जाओं था मैं लोकवेद के साथ लोकवेद होता है दंत कथा अक्षेत्रिय ग्यान जिस अक्षेत्र में जैसी प्रमप्राएं जैसा जैसी साधना होती है उसको लोकवेद कहते हैं वो सब के मुँपर चड़ा हुआ होता है कि ये भगवान है ये भगवान है चैको किसी भी देव को पूझ रहा है या कोई मजार पूझ रहा है या किसी की यादगार पूझ रहा है उन्ही को सत्त मान रहें तो प्रमातमा कहते हैं कि हम पहले हमारे लिए कहह रहे हैं वो तो मालक थे जैसे पहले बगवान विश्मु जी का पुजारी था और साथमी संकर जी को भी पेरलल आदर दिया करते थे आनुमान जी का विश्च कुजारी था और भी अपना जो पर्मपरागत द्डेव ताद ब लोक वेद के आधार से हम साधना कर रहे थे ये यथारत बक्ती मारग और ग्यान नहीं था और जब ये मारग मिला परम पुझ्या परमेश्वर के परमात्मा सरेश्टात्मा पुन्यात्मा स्वामी राम दिवानंजी दास को मिले उन्होंने दास को एक दीपक दे दिया तत्व ग्यान रूपी कि अब आप अंदेरे में भटक रहे हो आपके पास कोई मारग नहीं है जिसकी रोसनी में आप ठीक चल सके तो उस तत्व ग्यान रूपी दीपक के रोसनी में दास फिर सीधा चला तो आज सफलता मिली तो परमात्मा कहते हैं पीछे लागा जाओं था मैं लोक वेद के साथ रस्ते में सत्गुरु मिले अर्यो तत्व ग्यान रूपी दीपक टॉरस देदी लाल्टन देदी किसकी रोसनी में चल गड़ों में मत गिर अर्यो में